हेलो फ्रेंड, जैसा कि आपको अपनी स्क्रीन पर एक प्रॉब्लम दिखाई दे रही होगी जो आप में से ही किसी ने मुझे भेजी है। आज हम इसी प्रॉब्लम का आंसर देंगे कि यदि कोई व्यक्ति ए हार्ट अटैक से मर गया है किंतु एक व्यक्ति बी इस ज्ञान के बिना कि ए की मृत्यु हो गई है उसे लगातार चाकुओं से गोदता है, तो उसने ipc की किस धारा के अंतर्गत अपराध किया है। इसको जानने के लिए हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि ये एक्ट ipc में ऑफेंस है या नहीं है। यदि ये एक्ट ऑफेंस है तो बी लाइबल है, अन्यथा नहीं। ऑफेंस और क्राइम में क्या अंतर होता है, अगर आप ये नहीं जानते हैं तो इसके लिए ऊपर मैं आपको लिंक दे दे रहा हूँ आई बटन पे, जिस पर आप क्लिक करके हमारी एक पूरी detail video differencebetweencrimeandoffence पर पड़ी हुई है उसे देख सकते हैं। इस प्रॉब्लम में बी की इस प्रॉब्लम में बी ए की हत्या करना चाहता है, जो कि Indian penal code के सेक्शन 302 के तहत ऑफेंस है, परंतु हत्या करने के लिए दुराशय यानी मेंसरिया और दुष्कृत्य यानी एक्टस रियस दोनों का होना जरूरी है। बी का दुराशय तो ए को चाकू मारने से स्पष्ट है कि वो ए की हत्या करना चाहता है, बट उसके एक्टस रियस या दुष्कृत्य यानी कि चाकू मारने से ए की मृत्यु नहीं हो सकती है, क्योंकि वह पहले से ही मरा हुआ है जिसका ज्ञान बी को नहीं है, और मरे हुए व्यक्ति को दोबारा नहीं मारा जा सकता, क्योंकि ये असंभव प्रयास या impossible attempt है और भारतीय न्यायालय मानव शरीर के विरुद्ध किए गए असंभव प्रयास के लिए अभियुक्तों को दोष मुक्त करते रहे हैं। उदाहरण के तौर पर परछाई पर गोली चलाना शत्रु समझकर या दीवार पर टंगे कोट पर गोली चलाना ये सोचकर कि वो कोई व्यक्ति है। इसी प्रकार ढक रजाई से ढके हुए तथाकथित व्यक्ति अर्थात पुतले पर गोली चलाना को न्यायालयों ने ऑफेंस नहीं माना है, जबकि ये असंभव प्रयास ऑफेंस अगेंस्ट प्रॉपर्टी के अंतर्गत आते तो उसे न्यायालय ऑफेंस मानते हैं। जैसे किसी व्यक्ति की जेब में उसका पर्स निकालने के आशय से हाथ डालना, परंतु उसकी जेब में पर्स नहीं है तो भी अभियुक्त को चोरी के प्रयास के लिए न्यायालय दोषी मानते हैं। उदाहरण के तौर पर धारा 511 का इलस्ट्रेशन बी। परंतु न्यायालय ऑफेंस अगेंस्ट ह्यूमन बॉडी के impossible attempt को ऑफेंस नहीं मानते हैं, जिससे स्पष्ट है कि भारतीय दंड संहिता की किसी भी धारा के तहत आने वाला कोई भी ऑफेंस बी ने नहीं किया है, अतः उसे किसी अपराध के लिए दोषी नहीं माना जा सकता है। परंतु अगर इसी प्रश्न में बी को यह ज्ञान होता कि ए पहले से ही मर चुका है, फिर भी बी उसे चाकुओं से गोदता, तो उस दशा में बी को मानव शव के अवहेलना के लिए ipc की धारा दो सौ सत्तानबे में दोषी माना जा सकता था, जिसके लिए उसे अधिकतम एक वर्ष की सजा भी दी जा सकती थी।